आप सभी स्वागत बात करेंगे यहाँ पर Bajaj Finance के बारे में। दोस्तों, इस स्टॉक में आज गजब की तेज़ी देखने को मिली है। सेवन परसेंट के ऊपर इस स्टॉक ने यहाँ पर भयंकर तेज़ी दिखा दी थी। अभी तेज़ी कंटिन्यू रहेगी क्या और स्टॉक में परफॉर्मेंस कैसा रखना चाहिए उसके बारे में डिस्कस करेंगे और कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें बताऊंगा दोस्तों Bajaj Finance के बारे में। तो स्टेप बाय स्टेप अंडरस्टैंडिंग करना और स्टॉक से रिलेटेड हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कुछ चीज़ें, अभी भी कुछ एडिशनल और ज़बरदस्त चीज़ों पर हमारा फोकस रहेगा दोस्तों। और यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा Bajaj Finance में जो भी खरीद कर बैठे investor उन्होंने तो ज़रूर देखे दोस्तों, और जो खरीद करने का यहाँ पर सोच भी रहे हैं वो भी ज़रूर अंडरस्टैंडिंग कर लेना। जैसे यहाँ पर हम बात करें तो यहाँ पर हमें आज सेवन से लेकर एट परसेंट के करीब की तेज़ी देखने को मिली। चार सौ तीस रुपये पर शेयर पर बेनिफिट investor को मिला है दोस्तों। गजब की तेज़ी देखिए, स्टॉक यहाँ पर डिसाइड करके ही आया था घर से, ज़रूर देख सकते हैं यहाँ पर इसने स्टार्टिंग से ही यहाँ पर बिल्कुल कंटिन्यू तेज़ी की आज मार्केट में। और ये ऐसा अकेला लार्ज कैप का स्टॉक है दोस्तों, आज भयंकर तेज़ी में रहा। और यहाँ पर आप देखेंगे तो छः हज़ार एक सौ नौ रुपये पर ट्रेड कर रहा है। बढ़िया बात है। आप देख लेते हैं यहाँ पर कहाँ से कहाँ तक परफॉर्मेंस इसने किया है। तो आपको बताना चाहूँगा देखिए पाँच हज़ार छः सौ सत्तर रुपये से लेकर तो यहाँ पर स्टॉक ने देखिए छः हज़ार सौ रुपये तक बोलते तो यहाँ पर ज़बरदस्त तरीके से अच्छा ही इसका परफॉर्मेंस देखने को मिला है। और यहाँ पर आप देखेंगे रिकॉर्ड तोड़ और सबसे ज़्यादा इसका जो ऑल टाइम का हाई था दोस्तों इस कंपनी ने बना लिया है। यहाँ पर हम देखें तो ये दो हज़ार रुपये भी मिलता था। ज़रूर आपको यहाँ पर बिलीव नहीं होगा, दो हज़ार का शेयर कहाँ पर तो अभी छः हज़ार पर आ चुका, बोले तो चार हज़ार रुपये प्योर प्रॉफिट। तो दोस्तों आप कहूँगा ये सही बात है। और पिछले यहाँ पर मार्च महीने में दो हज़ार बीस के एक साल पहले ये दो हज़ार को मिलता था और आप देखिए कहाँ पर है। और आपको बताना भी चाहूँगा इसमें वॉल्यूम देखिए कितना भयंकर था आज। पूरी तरीके से यहाँ पर हम बात करें तो पूरे दिन में देखिए दोस्तों क्वांटिटी के बेसिस पर बात करें तो बहुत ज़बरदस्त तरीके से क्वांटिटी उठाई गई है। और यहाँ पर हम डिलीवरी की बात करें बीस परसेंट के करीब का वॉल्यूम देखने को मिलता है Bajaj Finance में। जैसे यहाँ पर हम जो पहले भी वीडियो में बात कर चुके हैं दोस्तों, जब यहाँ पर इसमें करेक्शन देखने को मिला था, ये करेक्शन था पाँच परसेंट के करीब का। उसके बाद में जो यहाँ पर इसमें ये इंप्रूवमेंट देखने को मिली आज की है। तो देखिए जब यहाँ पर करेक्शन हुआ था तब मैंने आपको कहा था कि थोड़ी बहुत क्वांटिटी आप ज़रूर उठा सकते हैं Bajaj Finance के बारे में। तो जो investor खरीद कर बैठे होंगे वो आज भी खुश है दोस्तों, और आपको बताना चाहूँगा आगे भी ज़रूर खुश रहेंगे। अब यहाँ पर ऐसी स्ट्रॉन्ग और ज़बरदस्त शेयर जो होते हैं उसमें ऐसी स्ट्रैटेजी यूज़ करनी होती है। दस पंद्रह परसेंट गिर गया कि यहाँ पर फटाफट क्वांटिटी उठाना स्टार्ट कर देने का कोई भी टेंशन नहीं दोस्तों। इस कंपनी को यहाँ पर इतने सारे फ़ायदे हैं और कंपनी का बिजनेस इतना बड़ा है कि कभी डूब ही नहीं सकती है। बहुत कुछ एडवांटेज है और कंपनी फ़ायदेमंद नज़र आती है। और इसके यहाँ पर क्वालिटी की बात करें तो फाइव स्टार वाला परफॉर्मेंस इसका, यहाँ पर ओनरशिप बात करें, वैल्यूएशन की बात करें, फाइनेंशियल इफिशियंसी की बात करें, सभी चीज़ों में यहाँ पर Bajaj Finance का ज़बरदस्त परफॉर्मेंस ग्रेट कंपनी है। यहाँ पर हम देखिए मार्केट कैप के बारे में, ये सभी चीज़ें मैं आपको बार बार रिपीट इसलिए करता हूँ कि आपको पता चल जाए कि हम जो कंपनी में खरीद रहे हैं या खरीद कर बैठे हैं उसका वेटेज कितना बड़ा है और कंपनी कितनी खास है। Three lakh forty seven thousand three hundred ninety two crore का कंपनी का मार्केट कैप। फेस वैल्यू देखिए टू की बोली तो कंपनी ने अभी तक बोनस स्प्लिट बहुत बार दिया भी है। और जैसे यहाँ पर हम इसके पी रेशियो की बात करें तो मॉडरेट चल रहा है, थोड़ा महंगा ही है ज़रूर, मॉडरेट से भी ज़्यादा।
प्रमोटर की होल्डिंग देखिए 56 परसेंट, अर्निंग पर शेयर 65 का, और इसका जो सी एच आर रिटर्न है दोस्तों 68 65 के करीब का है। बोले तो पूरे इंडिया में दिग्गज कंपनी के यहाँ पर लिस्ट निकालेंगे रिटर्न के बारे में तो आपको यहाँ पर Bajaj Finance का नंबर यहाँ पर नंबर वन कंपनी में आते हुए देखने को मिलेगा। और इसके यहाँ पर जैसे बिजनेस की बात करें, एनबीएफसी, प्राइवेट एनबीएफसी की बात करें, उसमें देखिए Bajaj Finance नंबर वन दोस्तों, बाद में देखिए एस बी आई कार्ड, बाद में मुथूट फाइनेंस और बाकी की कंपनीज। बोले तो यहाँ पर एक कंपनी बहुत बड़ी है, ये बात आपको समझ में आ जाएगी। मार्च महीने में 2021 में, यहाँ पर 20 में सॉरी, 56.2% का स्टेक था प्रमोटर के पास। देखिए 2000 मार्च 21 में 56.12% का स्टेक हो चुका है। और यहाँ पर हम जैसे एक साल के यहाँ पर रिटर्न की बात करें तो आपको बताना चाहूँगा 160% का रिटर्न स्टॉक ने कमा दिया है। और एक बढ़िया बात दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि स्टॉक के जो बिजनेस की जो क्वालिटी है ना वो मेंटेन ही रहेगी, क्योंकि देखिए ज़रूरत के लिए यहाँ पर लोन तो बहुत से लोग लेते रहते हैं, आप सभी जानते हैं। और यहाँ पर इनका कस्टमर बेस भी अच्छा है। थोड़ा बहुत यहाँ पर पेंडेमिक की वजह से यहाँ पर कम ज़्यादा होता है, बट ये एक्सटर्नल इशू है, इंटरनल नहीं कि कंपनी में कुछ घपला है या कोई यहाँ पर बर्बादी हो रही है कंपनी की बोलकर, ऐसा कुछ भी नहीं है। और यहाँ पर हम इसके पाँच साल पहले की बात करें, देखिए पाँच साल पहले स्टॉक यहाँ पर कितने पर 750 पर मिलता था, तब भी investor को महंगा लगता था और आज भी महंगा लगेगा। और कल भी दोस्तों ये स्टॉक जैसे दस हज़ार का हो जाएगा ना, तब भी महंगा ही लगेगा। और यहाँ पर देखिए कंपनी में आपको रिटर्न तो मिलता है दोस्तों, और रिटर्न के बारे में तो कोई बताने की ज़रूरत नहीं Bajaj Finance के। और देखिए कंपनी एक साल में आपको दो से तीन बार डिविडेंड भी देकर फायदा भी देती है, रिजल्ट भी बेस्ट आते हैं, सभी में आपको यहाँ पर फ़ायदा ही फ़ायदा देखने को मिलेगा। तो आई होप मुझे लगता है कि आप समझ रहे होंगे। इसके बाद में जो यहाँ पर डिसीजन लेना चाहेंगे तो investor सोचकर डिसीजन ले सकते हैं। मेरे दिल से तो आपको बताना चाहूँगा जो पहले से खरीद कर बैठे हो कंटिन्यू कर लेना, और जो फ्रेश एंट्री की सोच रहे थोड़ा रुक कर खरीदारी करना, बस यही रहेगा दोस्तों। Thank you.